नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, Megha moli kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे सूजी का केक। सूजी के केक को आज हम कढ़ाई में बनाएँगे। तो चलिए दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे अभी नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पास में एक बेल आइकन का बटन होगा, उसे भी प्रेस कर लीजिए। चलिए देखते हैं हमें सूजी के केक को बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। चलिए दोस्तों, एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है। आधा कप पिसी हुई चीनी यानी कि पाउडर शुगर मैंने डाल दिया है। आधा कप घी, आधा कप दही। देखिए हमें इसे विस्कर की सहायता से अच्छे से फेंटना है। इसका एक स्मूथ घोल तैयार करना है। देखिए ये मैंने बारीक वाली सूजी ली है। इसे हमें थोड़ा थोड़ा करके डालना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़ें, लम्स ना आए। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं है तो आप मिक्सी में डाल के चला लीजिए। ये बैटर मुझे थोड़ा टाइट लग रहा था, थोड़ा मैंने दूध इसमें डाल दिया है। देखिए इसे अच्छे से फेंटते हुए, ये देखिए, चलिए इसे अब रेस्ट करने देते हैं। एक कढ़ाई ले लेते हैं, इसमें नमक डाल देते हैं नीचे से। ये बेकिंग वाला नमक है, इसे मैं केक बनाने में बार बार यूज़ करती हूँ और फिर ठंडा होके स्टोर कर लेती हूँ। चलो कढ़ाई को प्रीहीट कर लेते हैं। एक केक टिन ले लिया है मैंने। केक टिन को पूरा ग्रीस कर लिया है चारों तरफ से रिफाइंड ऑयल डाल के। आप चाहो तो घी से भी ग्रीस कर सकते हो। ये देखिए इस तरह से। कई बार लोग बोलते हैं कि केक जल जाता है, तो मैं आपको पूरा बता लेती हूँ। केक टिन में इस तरह से आप मैदे को स्प्रेड कर लीजिए। ये देखिए चारों तरफ मैदे को फैला लीजिए इस तरह से। फिर जो एक्स्ट्रा मैदा है उसे गिरा लीजिए टैप करके। ये देखिए इस तरह से आप मैदे को चारों तरफ से लगा लीजिए। ये देखिए, अगर आप मैदा नहीं लगाना चाहते हो तो ये एक बटर पेपर लिया है मैंने। बटर पेपर नीचे केक टिन में लगा लेंगे।
देखिए ये बैटर काफ़ी सोक कर लिया है इसने तो इसमें थोड़ा सा और दूध डाल लेंगे और मिक्स कर लेंगे, क्योंकि सूजी काफ़ी एब्जॉर्ब कर लेता है, सोक कर लेता है तो इसलिए ये देखिए इस तरह से बैटर होना चाहिए। दो तीन बूंद Venilla essence की डाल लेते हैं, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ना हमारा घोल ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। जो मैंने केक टिन का पहले प्रोसेस बताया है, इसी तरह से अगर आप करेंगे तो आपका केक कभी नहीं जलेगा। देखिए मैं थोड़ा सा सूजी बचा ले रही हूँ, मेरा केक टिन छोटा है तो इसलिए थोड़ा सा दो बैच में मैं बनाऊँगी। देखिए ये कुछ Tooty fruity मैं केक के ऊपर से लगा लेती हूँ। चलिए कढ़ाई अच्छे से प्रीहीट हो चुकी है, केक टिन को हम इसमें डाल देंगे। इस प्रोसेस को आप आराम से करिए क्योंकि इस टाइम पे कढ़ाई गर्म रहती है। 35 मिनट के लिए हम इसे ढक के रख लेते हैं। चलिए देखते हैं 35 मिनट बाद केक पका है या नहीं, चेक कर लेते हैं। एक टूथपिन की सहायता से आप चेक कर लीजिए, आप चाकू से भी कर सकते हो। देखिए टूथपिन बिल्कुल क्लियर निकल रही है, इसका मतलब है हमारा केक बनके तैयार है। देखिए बिल्कुल भी साइड से जला नहीं होगा केक। चलिए इसे ठंडा करने के लिए रख देते हैं। केक अच्छे से ठंडा हो चुका है। एक प्लेट में आप इसे निकाल लीजिए और ऊपर से टैप कर लीजिए। बटर पेपर को निकाल लेते हैं। मैंने आपको बिल्कुल एक तरीका बताया है कि आप किस तरह से आपका केक नहीं जलेगा। मैंने पूरा प्रोसेस आपको बताया है। देखिए कितना अच्छा कलर आया है केक का और स्पॉन्जी भी बनके तैयार हुआ है। ये देखिए बगैर अंडे, बगैर ईस्ट, बगैर बेकिंग सोडा मैंने बना के बताया है। आप इस केक को घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताएँ कि आपका केक किस तरह से बना है। अगर आपको मेरी सूजी की केक की वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें। मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। बाय बाय दोस्तों, thank you.